नमस्कार and I welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now Pakistan आज के समय यूरोपियन कंट्री से बहुत ज़्यादा प्रेशर फेस कर रहा है और इसका मेन रीज़न ये है कि इमरान खान की जो इल टाइम्ड विजिट थी टू रशिया, मतलब कि गलत टाइम पे जो ये रशिया में चले गए थे, जैसे ही रशिया में गए उसी टाइम आप अगर देखो तो रशिया ने बहुत ही बड़ा एक ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया था यूक्रेन पर। तो इस वजह से इमरान खान जो प्रेशर फेस कर रहे हैं, इसके जवाब में उन्होंने ये कह दिया कि जो प्रेशर हम पे डाला जा रहा है, जिस तरीके से पाकिस्तान को पनिश करने की बात की जा रही है, 22 यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज़ ने चिट्ठी लिखी है पाकिस्तान को। एक्चुअली ना सिर्फ यूरोपियन यूनियन कंट्रीज़ ने, जो यूरोपियन यूनियन से बाहर की कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी चिट्ठी लिखी है पाकिस्तान को और डायरेक्टली ये कहा है कि जो रशिया का अटैक है यूक्रेन पर, इसकी निंदा करिए, अगर आप नहीं निंदा करेंगे तो हम लोग आपको दंडित करने वाले हैं। तो इमरान खान ने यह कह दिया अपने स्पीच में कि जो चिट्ठियां हमको लिख रहे हो वैसी चिट्ठियां इंडिया को लिखोगे।
जब तक मेरे में खून है मैं अपनी कौम को किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। अभी ये जरा सुने, यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर ने खत लिखा पाकिस्तान को कि आप रूस के खिलाफ उसके मुखालिफ स्टेटमेंट दें, उसके खिलाफ वोट दें। मैं ये यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर से पूछता हूं कि क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था?
अब स्टेटमेंट अजीब सी है, इसका सिंपल आंसर कोई भी यहाँ पर ये कह देगा कि देखिए इंडिया की कंप्लीटली एक अलग इक्वेशन है, इससे कंपैरिजन बनता नहीं है, आपकी अलग इक्वेशन है। इंडिया ने और तरीके से भी बैलेंस करने की कोशिश करी है, इंडिया ने एड भी भेजी है यूक्रेन को, तो अब यहाँ पर कोई कंपैरिजन इतना बनता है नहीं। बट इमरान खान की देखिए एक आप कह लीजिए पॉलिसी रही है बहुत ही लंबे समय से कि जो ट्रीटमेंट इंडिया को दिया जा रहा है वैसा ही ट्रीटमेंट पाकिस्तान को मिलना चाहिए। तो मतलब कि जो चिट्ठियां पाकिस्तान को अब आई है धमकियों वाली, वैसी चिट्ठियां ये चाहते हैं कि इंडिया को भी आए। Now discuss करते हैं इस टॉपिक को कि यहाँ पर हुआ क्या है और रिसेंटली यूके ने ऐसा क्या कर दिया था जिसको लेकर पाकिस्तानी गवर्नमेंट काफ़ी हद तक गुस्सा है। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा, a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक प्रश्न पूछूंगा। स्नेक आइलैंड रिसेंटली बड़ा न्यूज़ में है, खूब इस पे चर्चा हुई है, स्नेक आइलैंड पे ये हो गया था, स्नेक आइलैंड पर क्या ऐसा हुआ था। तो आपको बताना है कि स्नेक आइलैंड किस सी में आपको मिलेगा, ब्लैक सी में, साउथ चाइना सी में, सी ऑफ जापान में या फिर अंडमान सी में। सब लोग कमेंट सेक्शन में उत्तर करो, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। अब आज के समय पाकिस्तान जो प्रेशर फेस कर रहा है, इसका सोल रीजन है पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर की बहुत ही खराब टाइमिंग वाली विजिट रशिया को।
आप सोच कर देखिए, जब पुतिन ने अनाउंस किया कि मैं ऑपरेशन स्टार्ट कर रहा हूँ यूक्रेन पर, उसी टाइम इमरान खान रशिया में पहुंच गए। उसके बाद ऑफ कोर्स यहाँ पे बातचीत हुई, इनकी यहाँ पर फोटोज निकल के आई और इमरान खान की एक फुटेज भी काफ़ी वायरल हुई थी जहाँ पर ये मॉस्को में पहुंच कर कह रहे हैं कि वाह I am so excited. अब ये जो कहते हैं ना अजीब सी स्टेटमेंट देना, गलत टाइम पे गलत जगह होना, इसका कहीं ना कहीं कंट्री को भी नुकसान फेस करना पड़ता है। क्योंकि एक तरफ यूक्रेन की आपको पता होगा बहुत ज़्यादा खराब इमेजेस सामने आ रही है, वीडियोस आ रही है कि सिविलियंस को बॉम्ब किया जा रहा है, लोग वहाँ पे तड़प रहे हैं, पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड काफ़ी हद तक आज के समय गुस्सा यूक्रेन को देख करके क्या हो रहा है यूक्रेन में। अपने आप कई जो वहाँ पे उनके पुराने सोल्जर्स हैं, जो रिटायर्ड सोल्जर्स हैं, जनरल्स हैं, वो खुद यूक्रेन जा रहे हैं आज के समय पार्टिसिपेट करने के लिए in the Russia Ukraine war. तो ऐसे समय अगर इमरान खान पहले वर्ल्ड लीडर बनते हैं जो जा रहे हैं रशिया में, तो ऑब्वियसली ये देखकर वेस्टर्न वर्ल्ड को गुस्सा आएगा। और इसलिए आपने देखा होगा यूके के मीडिया ने काफ़ी जगह ऐसे आर्टिकल्स भी पब्लिश किए हैं कि इमरान खान शेमलेसली ऑफर कर रहे हैं रशिया को कि मैं दो मिलियन टन वीट आपसे परचेज करूंगा। ये मैंने आपको बताया था, पाकिस्तान में गेहूं की बहुत ज़्यादा कमी है, वीट की कमी है। रिसेंटली अफगानिस्तान को भी इन्होंने सड़ा हुआ गेहूं भेज दिया था क्योंकि इनके यहाँ खुद एक स्केर्सिटी है वीट की। तो टाइमिंग सेंस इनकी बहुत ज़्यादा ऑफ थी। ये देखते हुए पहले तो यूएसए ने इनको हिट किया विद 55 मिलियन डॉलर पेनल्टी। इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, करीब 1.3 मिलियन लोग देख चुके हैं। फिर बाईस और कंट्रीज हैं यहाँ पर यूरोप की, जैसे कि फ्रांस हो गया, जर्मनी है, उसके अलावा स्वीडन है, नॉर्वे है और इवन कनाडा और ब्रिटेन भी यहाँ पर शामिल है। ये यूरोपियन यूनियन के पार्ट नहीं है, बट स्टिल इन्होंने भी यहाँ पर चिट्ठी भेजी है पाकिस्तान को। और चिट्ठी में सिंपली यहाँ पर यह हिंट किया गया है कि अगर पाकिस्तान ने रशिया की निंदा ना करी, रशिया की आलोचना ना करी यूक्रेन वॉर को लेकर, तो पाकिस्तान का जीएसपी प्लस स्टेटस ये लोग छीन लेंगे। जीएसपी प्लस स्टेटस में आपको पता होगा कि पाकिस्तान जब एक्सपोर्ट करता है कुछ यूरोप को तो इनको उतने टैरिफ नहीं लगते जितने मान लीजिए इंडिया या फिर चाइना को लगते हैं। तो जो ये जीएसपी प्लस स्टेटस है, इसी की वजह से थोड़ी बहुत विदेशी मुद्रा पाकिस्तान में आ रही है। नहीं तो वैसे आप अगर देखें चाइना के साथ जब ये ट्रेड करते हैं, ये लोग बहुत ज़्यादा कुछ एक्सपोर्ट करते नहीं है, बस चाइना से ही ज़्यादातर इंपोर्ट कर रहे हैं। थोड़े बहुत इनके एक्सपोर्ट्स रिसेंटली बढ़े हैं, मगर फिर भी इंपोर्ट्स इनके बहुत ज़्यादा है फ्रॉम चाइना। तो पाकिस्तान इस बात से बिल्कुल अवेयर है कि यूरोपियन यूनियन इनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनके कई वेपन्स आते हैं यूरोपियन यूनियन से। फॉर एग्जाम्पल आप अगर देखो तो स्वीडन एक बहुत ही बड़ा वेपन्स का एक्सपोर्टर है टू पाकिस्तान। तो ये सब बातें जानकर भी पाकिस्तान ने यह जवाब दे दिया ऑफिशियली यूरोप को कि आप हमको ये क्यों कहने कि रशिया की आलोचना करो, आपको पहले आलोचना करनी चाहिए इंडिया और इसराइल की। इसराइल की ऑफकोर्स फिलिस्तीन के इशू को लेकर, इंडिया की यहाँ पर कहते हैं कि इंडिया ने, इनके हिसाब से इंडिया ने इंटरनेशनल लॉ तोड़ दिया कश्मीर में, जबकि कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं तोड़ा गया था। तो पाकिस्तान का ये बिहेवियर देखकर अब यूरोपियन कंट्रीज ने धीरे धीरे एक्शन लेना स्टार्ट कर दिया अगेंस्ट पाकिस्तान। उसका एक एग्जाम्पल हमको रिसेंटली ये दिखा कि पाकिस्तान के जो एनएसए हैं, जैसे इंडिया में जो एनएसए है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोभाल साहब, पाकिस्तान के एनएसए आज के समय मोइद यूसुफ। तो इनको यूके में जाना था एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग के लिए। इनकी यूके विजिट यूके ने ही अपनी तरफ से कैंसिल कर दी और रीजन यहाँ पर यही बताया कि जो इमरान खान की मीटिंग थी विद व्लादिमीर पुतिन, हाथ मिलाते हुए खड़े उनके साथ, फिर उसके बाद रशिया की निंदा भी नहीं कर रहे, यूएन जनरल असेंबली में भी रशिया के अगेंस्ट वोटिंग नहीं करी, अब्सटेन कर दिया। ये सब देखकर अब European Union, European countries definitely punish करेंगी पाकिस्तान को। अब पाकिस्तान एक तरफ तो ये सब देख रहा है, फिर दूसरी तरफ ये लोग ये भी देखते हैं कि इंडिया को कुछ भी इतना प्रेशर नहीं फेस करना पड़ रहा। यूएस ने तो लिटरली यहाँ पर रिसेंट यही कह दिया है कि हमारे हिसाब से इंडिया रशिया के कैंप में नहीं है, और यूएसए के एक डिप्लोमेट ने रिसेंटली ये भी कह दिया था कि इंडिया का ठीक है रिलेशनशिप है विद रशिया के साथ, जो अपने आप में काफ़ी स्पेशल है, वैसा रिलेशनशिप हमारा नहीं है and we are okay with that. हम इंडिया की पोजीशन समझते हैं। और जो रिसेंटली क्वाड का वर्चुअल समिट भी हुआ था, जहाँ पे आप देख पाएंगे ये पीएम मोदी आपको दिखेंगे, स्कॉट मॉरिसन है, जो बाइडन है, जो ये वर्चुअल समिट हुआ था, उस दौरान भी देखा गया कि इवन दो इंडिया ने रशिया की कहीं से भी निंदा नहीं करी, बाकी क्वाड कंट्रीज की तरह इंडिया पर कोई स्पेशल प्रेशर नहीं डाला कंट्रीज ने डिप्लोमेटिकली। तो ये सब देख के इमरान खान को काफ़ी गुस्सा आता है। ये मतलब जनरली मैं देख पा रहा हूँ, इनकी शुरू से ही एक लाइन रही है, यूएस को, यूरोपियन यूनियन को, हर जगह ये लोग ये कहते हैं कि जैसे रिलेशंस आपके इंडिया के साथ है ना, वैसे रिलेशंस आपके होने चाहिए पाकिस्तान के साथ, जो पॉसिबल नहीं है। It is not possible. India का ऑल टुगेदर एक स्टेटस और है। जेलेंस्की ने खुद पीएम मोदी को कॉल किया है। आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि पीएम मोदी ने रिसेंटली व्लादिमीर पुतिन, उसके अलावा जेलेंस्की, दोनों से बात करी है। ऐसी कोई कॉल्स इमरान खान को नहीं आई। एक कंट्री का स्टैचर होता है, उस, उसकी इंपॉर्टेंस होती है वर्ल्ड स्टेज पर। तो एक आप कह लीजिए इमरान खान चेस कर रहे हैं एक ऐसे ड्रीम को जिसको ये अकॉम्प्लिश नहीं कर पाएंगे, और उसमें इवेंचुअली होगा क्या कि पाकिस्तान ही सफ़र करेगा। और, और अब देखिए कोई बड़ी बात नहीं है, इमरान खान की जो पॉलिसी है ब्लास्फेमी लॉ को लेकर और रशिया को लेकर, कोई बड़ी बात नहीं है कि यूरोपियन यूनियन बहुत ही जल्द पाकिस्तान का जीएसपी प्लस स्टेटस खत्म कर दे। इससे इन दी एंड इमरान खान का तो कुछ नहीं होगा, इनका तो खैर अच्छा एक करियर था, क्रिकेट खेल लिया, पीएम भी बन गए। जो पाकिस्तान के एक्सपोर्टर हैं, जो यहाँ पे इनकी इंडस्ट्री है, वो बुरी तरीके से हिट होगी। तो खैर वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ, जो मैंने आपसे पूछा था कि स्नेक आइलैंड आजकल काफी हद तक न्यूज में है। आपको बताना है कि स्नेक आइलैंड कहाँ पे लोकेटेड है। तो सही उत्तर इसका है option A is the right answer, Black Sea. Black Sea यहाँ पे आपको मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है ब्लैक सी, और यूक्रेन का पार्ट है, यहाँ पर छोटा सा एक टापू है स्नेक आइलैंड। ये रिसेंटली न्यूज में इसलिए आया था क्योंकि रशिया ने एक वीडियो रिलीज करी जहां पर ये लोग अटैक कर रहे थे स्नेक आइलैंड पर, और दिखाया गया कि स्नेक, इनिशियली दिखाया गया कि स्नेक आइलैंड पे जो यहाँ पर सोल्जर्स हैं इन्होंने अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया रशिया के बारे में, और फिर रशिया ने यहाँ पर मिसाइल दाग दिए। बाद में पता लगा कि यहाँ पर जो सोल्जर्स थे उनको मारा नहीं रशिया ने, उनको कैप्चर किया गया था। जबकि इनिशियली यूएस मीडिया ने दिखाया कि देखिए स्नेक आइलैंड के जो बहादुर सोल्जर्स हैं, रशिया ने इन पे मिसाइल दाग दी है, मगर तब भी ये रशिया को कोसते हुए मरे हैं।
जबकि रियलिटी कुछ और है। तो काफ़ी हद तक ये न्यूज़ में याद रखिएगा, Snake Island it is a part of Ukraine, at least अभी के लिए तो यूक्रेन का पार्ट है, बाद में रशिया अगर मान लो कोई मेजर चेंज कर देता है तो उसके बारे में मैं कह नहीं सकता। फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार एक प्रॉपर अटेम्प्ट देना चाहते हैं upsc एग्जाम के लिए तो कमेंट सेक्शन में जाओ, पिन कमेंट में मिलेगा आपको ये लिंक, upsc वाले लिंक पे करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे ये यूनिक कॉम्बो पैकेज जिसके अंदर आप प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की ही तैयारी कर सकते हैं इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज Unacademy पे जाकर अलग अलग अपनी कार्ट पे डालोगे, फिर परचेज करोगे, you will have to pay ten to fifteen thousand rupees extra. Combo में आपकी सेविंग होती है। तो क्लिक करिए पिकअप प्लान पर। और अगर आपके पास अभी टाइम है, अगर मान लीजिए दो तीन साल का टाइम है, आराम से 2025 में एक प्रॉपर जेन्युइन अटेम्प्ट देना upsc का, तो आप 24 या फिर 36 महीने का जो कोर्स है ये कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं पे करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड डालिए P D ten and the prices will just start falling. So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.